सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इस टूल वेबसाइट को दिखाने वाला हूं आपको, ठीक है, ये कैसे वर्क करती है, ठीक है। आज तक किसी भी यूट्यूबर ने ऐसी script आपके लिए नहीं लाई होगी। मैं आपके लिए ये बेस्ट script लेके आया हूँ, ठीक है। इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, आप मेरे वेबसाइट के ऊपर जाओगे और इसे डाउनलोड करोगे, ठीक है। अब सबसे पहले ये क्या वर्क करती है इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो ये एक यूट्यूब हैशटैग जनरेटर है, ठीक है। आप कभी भी अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर, अगर मैं मेरा यूट्यूब चैनल यहाँ पर ओपन करता हूँ तो इस वीडियो के नीचे आप देख सकते हो, अगर मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दिखाऊँ तो ये जो हैशटैग है, इन हैशटैग को क्रिएट करने का काम हमारा ये टूल करता है, ठीक है। इसके लिए इसके ऊपर मिलियन ट्रैफिक आता है। तो आप अगर इस टूल script को इंस्टॉल करते हो Blogger के ऊपर, तो आपके वेबसाइट के ऊपर मिलियन ट्रैफिक आ सकता है और यहाँ पर आपको adsense अप्रूवल 100 टू 100% मिलेगा। ओके, तो सबसे पहले ये कैसे वर्क करता है, तो मैं यहाँ पर अगर इसी टाइटल को कॉपी करके यहाँ पर अगर मैं पेस्ट करता हूँ, ठीक है, तो ये हो गया मेरा यूट्यूब का कीवर्ड, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मैं जनरेट हैशटैग के ऊपर क्लिक करूंगा तो आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे यहाँ पर 3 हैशटैग रेडी हो चुके हैं। बस मुझे क्या करना है, यहाँ से कॉपी करना है और सीधा डिस्क्रिप्शन में जाके यहाँ पर पेस्ट करना है, ठीक है, डन। इतना ही मेरा ये काम था। सो गाइज, इस वेबसाइट को क्रिएट करने के लिए बस आपके पास एक script होनी चाहिए और आगे मैं आपको 100 टू 100% फ्री में सिखाने वाला हूं कि कैसे आप इस वेबसाइट को रेडी करते हो, ठीक है। सो सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में आपको इस script की लिंक मिलेगी, आपको वहां से इसे डाउनलोड करना है। बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स आते हैं मुझे कि सर आपकी script डाउनलोड नहीं होती, तो ये बहुत ही गलत है। <laughs> आप सही से इस वीडियो को देखते नहीं हो, आप सही से डाउनलोड नहीं करते। आपको पेशेंस रखना चाहिए, क्योंकि भाई मैं भी दो पैसे कमाने के लिए इस script को रेडी करता हूँ और कुछ छोटी मोटी सी ऐड लगाता हूँ, ठीक है। तो आपको उन ऐड को देखने के बाद में 3 पेज आपको कंप्लीट करने हैं, 3 पेज के बाद आपको ये script मिल जाएगी, ठीक है। सो हम आएंगे हमारे Blogger के डैशबोर्ड के अंदर और सबसे पहले यहाँ पर न्यू ब्लॉग के ऊपर क्लिक करूँगा। सो गाइस, सबसे पहले मैं टाइटल रखूँगा इस script का यूट्यूब टैग, ठीक है। यूट्यूब टैग करके मैं यहाँ पर टाइटल देता हूँ। उसके बाद मैं नेक्स्ट बटन के ऊपर क्लिक करूँगा। अब यहाँ पर यूआरएल मुझे सेट करना है, तो सेम रखूँगा मैं यूट्यूब टैग, ओके। तो ये मेरा यूआरएल रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर मैं सेव बटन के ऊपर क्लिक करूँगा।
ओके, तो ये हो गया हमारा ब्लॉग रेडी। तो हमारा जो blogger का डैशबोर्ड है कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। सिंपल आपको व्यू ब्लॉग के ऊपर क्लिक करना है और आप देख सकते हो आपका फिलहाल जो ब्लॉग है ये बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। अब इस blogger के अंदर हम क्या करेंगे, हमारी script को इंस्टॉल करेंगे। तो script डिस्क्रिप्शन में दी है, आप वहां से डाउनलोड जरूर कर लेना। ओके, डाउनलोड करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का कोड आ जाएगा, ठीक है। आपको सिंपली इस कोड को कंट्रोल ए करके कॉपी करना है, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर डैशबोर्ड के अंदर आके थीम के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद में यहाँ पर कस्टमाइज के साइड में क्लिक करके आपको यहाँ पर switch to first generate classic theme के ऊपर क्लिक करना है और विदाउट अ बैकअप के ऊपर आपको क्लिक करना है। एडिट एच टी एम एल के ऊपर क्लिक करने के बाद में ये जितना कोड है इसे आपको कंट्रोल ए करके इसे डिलीट करना है और जो कोड मैंने दिया था वो कोड आपको यहाँ पर पेस्ट करना है, ठीक है। सो, इतना करने के बाद में यहाँ पर आपको सेव करना है। सेव कर लिया, यहाँ से मैं पीछे आऊँगा। यहाँ से पीछे आने के बाद में गाइस हम वापस हमारे इस blogger के ऊपर आ जाएंगे और यहाँ पर आपको सिंपल रीलोड करना है। ओके, तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमारी script यहाँ पर इंस्टॉल हो चुकी है, ठीक है। पर ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पर एक ग्रीन कलर का नेविगेशन बार आ रहा है, ठीक है। तो इसे हमें हटाना है, तो वापस आपको जाना है और यहाँ पर आपको क्लिक करके चेंज नाव बार के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से इसे ऑफ कर देना है। तो मैं यहाँ पे सेव, ठीक है, सेव करने के बाद में आपको आना है वापस यहाँ पर और इसे रीलोड करना है। ओके, तो आप देख सकते हो हमारी जो वेबसाइट है वो यहाँ पर रेडी हो चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हो ये है मेरी वेबसाइट और ये मैंने अभी रेडी की है वो वेबसाइट है। तो मेरी वाली जो है इसे मैं डिलीट करता हूँ, यहाँ से कट करता हूँ। ओके, अब इस वेबसाइट का बस यही काम नहीं है। बहुत लोग क्या करते हैं, script को इंस्टॉल करते हैं और बस उसके बाद में आ, वेट करते रहते हैं कि ये रैंक होगी, फिर इसके ऊपर ट्रैफिक आएगा बहुत सारी वगैरह वगैरह चीज़ें। तो ये बहुत गलत है। आपको सबसे पहले इसकी सेटिंग कर लेनी है। तो सेटिंग के अंदर जाना है। मैं बहुत ही बेसिक सेटिंग यहाँ पर आपको बता रहा हूँ। अगर आपको सेटिंग के बारे में सीखना है तो आप मेरे चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट के अंदर जाके blogger प्लेलिस्ट के अंदर जाओ और वहाँ पर आपको blogger के रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आपको वो नहीं चाहिए, आपको एक मेरा पर्सनल कोर्स बाय करना हो तो आप मेरे वेबसाइट के ऊपर जा सकते हो। वहाँ पर मैंने blogger का एक कोर्स रखा है, आप उसे बाय कर सकते हो, ठीक है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ओके, अब सबसे पहले यहाँ पर हमने टाइटल रखा है डिस्क्रिप्शन। सो यहाँ पर एक अच्छा सा डिस्क्रिप्शन लिखना है। डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मेंशन करना है कि आपकी वेबसाइट क्या करती है, ठीक है। उसके बाद में आपको नीचे आना है और नीचे आना है, नीचे आना है जो इम्पोर्टेंट है वही मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। ओके, सो नीचे आके सबसे पहले आपको गाइज यहाँ पर कस्टम रॉबर्ट का ये जो ऑप्शन है इससे आपको क्या करना है, ऑन कर देना है, ठीक है। इसे मैं ऑन करता हूँ और ऑन करने के बाद में यहाँ पर आपको साइट मैप को ऐड ज़रूर करना है। ओके, Blogger खुद अपने आप गूगल के रॉबर्ट्स को ये शो करता है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपको इसे ऑन करना है, ठीक है, एनेबल कस्टम रॉबर्ट, इसे आपको ऑन करना है। और यहाँ पर आपको करना क्या है, होम पेज को सिलेक्ट करके यहाँ पर आपको ऑल करना है और यहाँ पर आपको नो डीपी करनी है, बस। इसके बाद में ये जो नीचे वाला सर्च पेज टैग है इसे भी आपको छोड़ना है। उसके बाद में पोस्ट, इसे भी आपको छोड़ना है क्योंकि आपके पास पोस्ट अवेलेबल नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि ये script है। अब इसके बाद में आपको गूगल सर्च कंसोल के ऊपर क्लिक करना है और गूगल के अंदर आपको अपने यूआरएल को सबमिट करना है। भाई ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यूआरएल को सबमिट कैसे करते हैं, तो आपके इस यूआरएल को आपको कॉपी करना है। अब गाइस यहाँ पर हमें सबसे पहले हमारी जो यूआरएल है ये हमें यहाँ पर ऐड करनी है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर ऐड प्रॉपर्टी के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपकी यूआरएल को पेस्ट करना है। तो ये है हमारा यूआरएल। अब यहाँ पर ये है हमारा यूआरएल, यहाँ पर हम कंटिन्यू करते हैं। ओके, तो मेरा ऑटोमेटिक यहाँ पर ऑनरशिप बाय हो चुकी है, आपकी नहीं होगी। तो आपको सीधा इस कोड को डोमेन नेम के डीएनएस में जाके पेस्ट करना है और कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। आप डायरेक्टली Blogger के अंदर इसे कनेक्ट नहीं कर सकते, इसके ऊपर मैं एक वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा। ओके, और यहाँ पर इसे मैं क्या करूँगा, पेस्ट कर दूंगा और यहाँ से सर्च करूँगा। ओके, कभी भी अपने डोमेन नेम को यहाँ पर सबमिट करो सबसे पहले और रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग के ऊपर आपको क्लिक करना है। ओके, तो मैंने मेरा यूआरएल को यहाँ पर सबमिट किया है। एक से दो दिन के अंदर ये गूगल के ऊपर इंडेक्स हो जाएगा। ओके, सो ये मेरा काम यहाँ पर ख़त्म होता है और इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई है। अगर आपने उस वीडियो को मिस किया है तो भाई मैंने आई बटन के अंदर दी है और आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। सो ये मैं यहाँ से कट करता हूँ। तो गाइस आज की वीडियो यही तक थी। सेटिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और toolscript भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर आपको एसईओ रिलेटेड कुछ सीखना है, अगर आपको अपनी वेबसाइट से पैसे कमाने हैं तो मेरे कोर्स को आप बाय कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।